चिड़िया के घर के बाहर एक छोटा सा पौधा उगा था। चिड़िया उस पौधे को देखकर बहुत खुश थी और उसकी देखभाल करने लग जाती है। चिड़िया, ये आपने किस चीज का पौधा लगाया है? मैंने तो आज से पहले कभी नहीं देखा। कबूतर भैया, मुझे भी नहीं पता ये नन्हा पौधा किसका है, मैंने भी पहली बार ही इसे देखा है। अब तो चिड़िया पौधे को बड़ा होने का इंतजार ही करना पड़ेगा, आखिर तभी जाकर पता चलेगा पौधा किसका है। इस तरह से समय बीतने लगता है और नन्हा पौधा अब बड़ा हो गया था और उस पर फल भी लगना शुरू हो गए थे।
चिड़िया, ये आपने कौन से फल का पेड़ बोया है? मैंने तो आज से पहले ऐसा फल कभी नहीं खाया, दिखने में तो बहुत सुंदर लग रहा है।
गौरी बहन, मैं भी इस फल से अनजान हूँ क्योंकि मैंने ऐसा फल आज से पहले कभी नहीं देखा।
आप दोनों चिंता ना करो, मैं इस फल को अभी खाकर बताता हूँ इसका स्वाद कैसा है। नहीं नहीं कालू जी, मैं आपको ये अनजान फल नहीं खाने दूंगी, हो सकता है ये कोई जहरीला फल हो।
हाँ कालू भैया, गौरी बहन एकदम सही कह रही हैं। आप ये फल अभी मत खाइए जब तक इस फल की पूरी जानकारी नहीं मिल जाती। ऐसा कहकर rano chidiya भोजन खोजने चली जाती है, लेकिन गौरी कौवी पेड़ के पास बैठी कुछ सोच रही थी।
कालू जी, मैं तो सोच रही हूँ क्यों ना इस फल को रानो के बेटे को खिलाकर देखें। अगर वह मर गया तो हम समझेंगे कि पेड़ जहरीला है और वह जिंदा रहा तो हम भी भरपेट इस फल को खाएंगे। हाँ हाँ गौरी जी, जल्दी से एक फल लेकर रानो के बेटे के पास चलते हैं, वरना चिड़िया भोजन लेकर आ जाएगी।
फिर वह दोनों एक फल तोड़कर चिड़िया के बेटे के पास चले जाते हैं।
कुक्कू बेटे, आपकी मम्मा ने आपके लिए भोजन दिया है, कह रही थी कुक्कू को भूख लगी होगी तो आप इस फल को जल्दी से खा लो।
नहीं आंटी जी, मुझे तो कोई भूख नहीं लगी और मेरी मम्मा खुद क्यों नहीं आई भोजन लेकर।
कुक्कू बेटा, आज आपकी मम्मा को आने में शाम हो जाएगी, आपको भूख ना सताए इसीलिए उन्होंने हमारे हाथों भोजन भेजा। अगर आपको नहीं लेना तो हम इसे लेकर चले जाते हैं।
कालू की यह बात सुनकर कुक्कू को विश्वास हो जाता है और वह गौरी से फल लेकर खा लेता है।
कालू जी, इस कुक्कू के बच्चे को तो कुछ नहीं हुआ, लगता है फल जहरीला नहीं है। हाँ गौरी जी, मुझे भी ऐसा ही लगता है। कुक्कू बेटे, भोजन कैसा लगा?
कालू अंकल जी, यह भोजन तो बहुत मीठा है, आज से पहले मैंने कभी ऐसा फल नहीं खाया। यह सुनकर कालू और गौरी तुरंत ही पेड़ के पास चले जाते हैं और जी भरकर वह फल खाना शुरू कर देते हैं।
कालू जी, ये फल तो बहुत स्वादिष्ट है। हाँ गौरी जी, मेरा तो पेट भर गया है, परंतु मन अभी तक नहीं भरा। कालू जी, अगर सभी पक्षियों को इस फल के बारे में पता चल गया तो सारे फल बहुत जल्दी खत्म हो जाएंगे, फिर हमें भी खाने को नहीं मिलेंगे। गौरी जी, तो हमें अब क्या करना चाहिए जिससे किसी को फल की सच्चाई ना पता चले? कालू जी, हम ये फल सबसे छिपा कर खाया करेंगे और सबसे कहेंगे कि ये फल जहरीले हैं।
फिर वह दोनों सारे जंगल में फल जहरीले होने की अफवाह फैला देते हैं।
पक्षियों, इस अनजान पेड़ के फल गलती से भी ना खा लेना। कालू जी ने थोड़ा सा फल खाया था तो उनकी तबीयत खराब हो गई थी। आप दोनों ने बहुत अच्छा किया जो हम सबको बता दिया, वरना मैं तो इस पेड़ के फल को खा ही जाता।
चलो पक्षियों, अब हम भोजन की तलाश में जाते हैं। इस तरह से उस पेड़ के फल कोई भी नहीं खाता। जब रात हो जाती, गौरी और कालू चुपके से ढेर सारे फल तोड़ लाते और उन्हें बड़े ही मजे से खाते।
गौरी जी, ये फल कितना मीठा और नरम है, जी करता है सारे पेड़ के फलों को खा जाऊं। तो खा जाओ ना कालू जी, रोका किसने है, सारे फल हमारे ही तो हैं, बाकी के पक्षी तो इस फल के बारे में कुछ नहीं जानते।
कालू और गौरी इसी तरह से चोरी करके फल खाते हैं और धीरे धीरे समय भी बीतने लगता है। कबूतर भैया, आप कब आए और आपके मामा जी का पंख ठीक हो गया? हाँ चिड़िया, बस अभी अभी आया हूँ और मामा जी एकदम ठीक हो गए। और तुम्हारा पौधा कैसा है? लगता है शायद बड़ा हो गया होगा। हाँ कबूतर भैया, वो पौधा तो बड़ा हो गया, परंतु उसके फल तो जहरीले निकले। जहरीला फल? आप मुझे उस पेड़ के पास ले चलिए, जरा मैं भी तो देखूं जहरीला फल कैसा है। फिर रानो कबूतर को उस पेड़ के पास ले जाती है। अरे चिड़िया, ये तो लीची का पेड़ है, मैंने अपने मामा जी के यहाँ खाया था। नहीं कबूतर भैया, ये फल जहरीले हैं, कालू और गौरी ने हमें बताया। पर उन दोनों को कैसे पता चला कि यह फल जहरीला है? कालू भैया ने थोड़ा सा फल खाया था, बस तभी उनको पता चला कि यह फल तो जहरीला है। चिड़िया की ऐसी बातें सुनकर कबूतर एक लीची तोड़ लेता है और उसे खा जाता है। कबूतर को फल खाते देख चिड़िया बहुत घबरा जाती है। भैया, आपने ये फल क्यों खाया? अब आप जल्दी से डॉक्टर के पास चलिए, वरना आपकी तबीयत खराब हो जाएगी। मैं एकदम ठीक हूँ चिड़िया, क्या ये फल कालू ने आपके सामने खाया था? नहीं कबूतर भैया, उन्होंने तो सिर्फ हमें बताया था।
बस चिड़िया, अब मैं सब समझ गया। उस कालू और गोरी ने आप सभी को बुद्धू बनाया और अकेले अकेले ही ये लीची खाए जा रहे थे, परंतु उन्हें तो हमने कभी भी इस पेड़ से फल तोड़ते नहीं देखा, फिर वो कैसे ये लीची खा सकते हैं? हो ना हो चिड़िया, वो तो फल जरूर खाते होंगे। ऐसा कहकर वह दोनों वहाँ पर छिप जाते हैं और कालू गोरी का इंतजार करते हैं।
चलो कालू जी, रात हो गई है, सभी पक्षी सो गए होंगे, अब हम फल तोड़कर ले आते हैं। हाँ हाँ गौरी जी चलें, मुझे बहुत तेज भूख लगी है।
फिर कालू और गौरी फल तोड़ने उसी पेड़ के पास आ जाते हैं और ढेर सारे फल तोड़ लेते हैं। उनको फल तोड़ते देख टूनी और कबूतर बाहर आ जाते हैं। वाह गौरी और कालू, आपने सभी पक्षियों को कैसे बुद्धू बनाया और अकेले अकेले ही लीची का फल खाते रहे।
नहीं नहीं कबूतर, हम तो बस देखने आए थे कि कोई अनजान पक्षी गलती से ये फल तो नहीं खा रहा।
गौरी बहन, अब तो झूठ मत बोलो, हमें सब पता चल गया है कि आप कैसे इन लीचियों को छुप छुप कर खाते आ रहे हो। रानो और कबूतर की ऐसी बातें सुनकर वे दोनों वहाँ से भाग जाते हैं और सुबह ये बात जंगल के सभी पक्षियों को पता चल जाती है और सभी पक्षी पेड़ के फल खाते हैं।
दोनों पति पत्नी ने हमें ये स्वादिष्ट फल नहीं खाने दिए, अकेले अकेले ही फल खाते रहे। मैं तो कहता हूँ उन दोनों को अब इस पेड़ के फल नहीं मिलने चाहिए। हाँ हाँ मिट्ठू तोता, आप एकदम सही कह रहे हो। आज तक बहुत खा लिए उन दोनों ने ये फल, अब उनको सजा तो मिलनी ही चाहिए।
ऐसा कहकर जंगल के सारे पक्षी कालू और गौरी को फिर कभी लीची नहीं खाने देते।
कालू जी, मुझसे तो यह सब कभी नहीं देखा जाएगा। सारे पक्षी कैसे उन लीचियों को मजा ले लेकर खाए जा रहे हैं और हम बस दूर से ही देखते रहे। हाँ गौरी जी, मुझे भी यह सब बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है, आप कुछ सोचो। कालू जी, अगर हम लीचियाँ नहीं खा सकते तो किसी को भी लीची नहीं खाने देंगे। आज सभी के सो जाने के बाद हम उस पेड़ को जड़ से ही काट देंगे। हाँ हाँ गौरी, अगर हम लीची नहीं खाएंगे तो किसी को भी नहीं खाने देंगे।
ऐसा कहकर वह दोनों कुल्हाड़ा लेकर पेड़ को काटने चले जाते हैं।
अरे ये दोनों इतनी रात में कुल्हाड़ा लेकर कहाँ जा रहे हैं? मुझे भी इनके पीछे जाकर देखना चाहिए।
फिर मिट्ठू तोता भी उनके पीछे पीछे जाने लगता है।
अरे ये दोनों तो लीची के पेड़ की तरफ जा रहे हैं, लगता है गुस्से के कारण पेड़ को ही काटने वाले हैं। कालू गौरी, आप दोनों इस पेड़ को नहीं काट सकते, चुपचाप चला जा यहाँ से, वरना पेड़ से पहले तुझे ही काट दूंगी। हाँ हाँ मिट्ठू तोता, अगर अपनी सलामती चाहता है तो चुपचाप यहाँ से चला जा।
तोता दोनों की यह बात सुनकर कबूतर और रानो के पास जल्दी से चला जाता है और उनको सारी बातें बताता है।
आज तो गोरी और कालू को छोड़ूंगा नहीं, ये दोनों कभी नहीं सुधरेंगे। हाँ भैया, पर जल्दी से चलिए पेड़ के पास, वरना दोनों शैतान पेड़ को काट डालेंगे। ऐसा कहकर वे जल्दी से पेड़ को बचाने निकल जाते हैं। कालू सिर्फ एक दो ही कुल्हाड़ा पेड़ को मार पाता है और तभी वह सब उसको रोक देते हैं। रुक जाओ कालू, हमारे होते हुए इस पेड़ को नहीं काट सकते। ऐसा कहकर सभी पक्षी कालू और गोरी को खूब मार लगाते हैं।
हमें मत मारो, आज के बाद हम ऐसा कभी नहीं करेंगे, कृपया करके हमें जाने दो। रानो, हम दोबारा कभी भी पेड़ को नहीं काटेंगे, बस इस बार हमें माफ कर दो।
कबूतर भैया, अब हमें इन दोनों को माफ कर देना चाहिए और इन्हें फल भी खाने देते हैं। नहीं चिड़िया, हम इन दोनों को फल नहीं खाने देंगे। नहीं कबूतर भैया, अगर हमने इनको फल नहीं खाने दिए तो ये एक ना एक दिन पेड़ को काट ही देंगे। यह सुनकर कालू और गोरी खुश हो जाते हैं और पेड़ को काटने का इरादा बदल देते हैं। rano chidiya बहुत परेशान थी क्योंकि उसके पास कोई काम नहीं था। ऐसा सोचकर वह अपनी बहन मीनू चिड़िया के पास चली जाती है। मीनू बहन, आप अपने पति से कहकर मुझे कोई काम दिलवा दें जिससे मेरा गुजारा हो जाए।
रानो दीदी, वह अभी चाय बेचकर नहीं लौटे हैं, जैसे ही वो घर आएंगे मैं आपके बारे में जरूर बातें करूंगी।
तभी वहां पर मीनू चिड़िया का पति चाय बेचकर आ जाता है और मीनू चिड़िया उसको रानो की सारी बातें बताती है।
रानो, अभी तो मेरे पास तुम्हें बताने को कोई काम नहीं है, पर हमारे जंगल में बादाम की बड़ी मांग है। अगर आप बादाम बेचने लगो तो आपकी अच्छी कमाई हो सकती है।
आप एकदम सही कह रहे हो, सर्दियों का मौसम भी आने वाला है, मैं कल से ही बादाम की दुकान खोल लूंगी। ऐसा कहकर rano chidiya वहां से अपने घर आ जाती है और अगली सुबह बादाम की दुकान खोल लेती है। rano chidiya, ये बादाम कैसे दिए हैं आपने? कबूतर भैया, पाँच सौ रुपए के आधा किलो हैं बादाम। अच्छा, एक किलो बादाम दे दो, सर्दियों में बादाम खाने का तो मजा ही कुछ और है। इस तरह से रानो के सारे बादाम बिक जाते हैं। वह बड़ी ही खुश होकर अपने घर चली जाती है। अब हर दिन रोज रानो बादाम की रेहड़ी लगाया करती और पलक झपकते ही उसके सारे बादाम बिक जाते।
देखा गौरी जी, इस रानो के सारे बादाम कितनी जल्दी बिक जाते हैं और हमारे पूरे दिन में एक दो ही समोसे बिक पाते हैं। कालू जी, मैं तो सोच रही हूँ कि हम भी बादाम बेचने का काम शुरू कर देते हैं। एक तो इतनी मेहनत से हम समोसे बनाते हैं, ऊपर से ये स्वादिष्ट भी नहीं बनते। हाँ गौरी जी, आप सही कह रही हो, हम भी कल से बादाम ही बेचेंगे।
फिर अगली सुबह कालू और गोरी भी बादाम बेचने चले जाते हैं। गोरी बहन, एकदम सही किया आपने जो समोसे का व्यापार बंद कर दिया, उसमें आपकी ज्यादा बिक्री नहीं होती थी।
हाँ रानो, हमने तो कल ही सोच लिया था कि हम भी बादाम बेचना शुरू कर देंगे।
फिर वह दोनों अपने अपने बादाम बेचने लगते हैं। रानो के तो कुछ ही देर में सारे बादाम बिक जाते हैं और वह अपने घर चली जाती है, परंतु कालू और गोरी के तो थोड़े ही बादाम बिक पाए थे।
गौरी जी, लगता है हमें यह काम भी बंद करना पड़ेगा, क्योंकि इस रानो ने तो अपनी पहचान काफी ज्यादा बना ली है। बस कालू जी, बहुत हुआ, आप देखना कल हमारे बादाम उस रानो से ज्यादा बिचेंगे। पर वो कैसे गौरी जी?
फिर गोरी कौवी कालू को अपना सारा प्लान समझाती है।
अरे वाह गौरी जी, क्या तेज दिमाग पाया है आपने।
वह हर दिन की तरह अपनी बादाम की दुकान खोल लेते हैं। गोरी अकेले ही अपने बादाम बेच रही थी और तभी कालू वहां पर आता है।
गौरी जी, एक नन्हा बच्चा भटकता हुआ उस जलेबी वाले की दुकान पर आ गया। बेचारा बहुत रो रहा था। मेरा तो जी कर रहा था कि उसको अकेला ना छोड़ूं। कालू जी, आप दुकान का ध्यान रखिए, मैं उस बच्चे के पास जा रही हूँ। बेचारा मासूम, कोई उसका गलत फायदा ना उठा ले।
गोरी बहन, मैं भी आपके साथ चली जाती, पर मेरे बादामों का तो कोई ध्यान रखने वाला नहीं है।
रानो, आप गौरी के साथ चली जाओ, मैं आपके बादामों का पूरा ध्यान रखूंगा।
कालू भैया, आप बहुत अच्छे हो। यह कहकर रानो और गोरी उस बच्चे को देखने वहां से चली जाती हैं, पर कालू तो रानो के जाते ही उसके सारे बादाम कड़वे बादामों से बदल देता है और इधर वो दोनों जलेबी की दुकान पर पहुंच जाती हैं।
रानो, लगता है बच्चा तो यहाँ से चला गया है, शायद उसके मम्मा पापा उसको मिल गए होंगे।
हाँ गोरी बहन, आप सही कह रही हो, अब हम चलते हैं। फिर वह दोनों अपनी अपनी दुकानों पर आ जाती हैं। थोड़ी ही देर में रानो के सारे बादाम बिक जाते हैं। रानो अपने घर जाने ही वाली थी, तभी वहां पर उसके ग्राहक आ जाते हैं। रानो, हम तो तुझ पे विश्वास करके ही बादाम खरीदते हैं, पर तू भी बाकियों की तरह लालची ही निकली। पर मैंने क्या किया है कबूतर भैया? एक तो सारे बादाम कड़वे दे दिए और पूछ रही हूँ मैंने क्या किया। मुझे नहीं चाहिए तेरे बादाम, मुझे मेरे पैसे वापस कर दो। फिर रानो उसको उसके पैसे वापस कर देती है और अपना एक बादाम खा कर देखती है। अरे ये तो बहुत कड़वे बादाम हैं, पर मैं तो ज्यादा पैसे देकर स्वादिष्ट बादाम लाई थी। फिर एक एक करके सारे ग्राहक बादाम वापस कर देते हैं और गोरी की दुकान से बादाम खरीद कर ले जाते हैं।
देखा कालू जी, मैंने कहा था ना कि हमारे सारे बादाम बिक जाएंगे। हाँ गौरी जी, और हमारी अच्छी कमाई भी हो गई है। कालू जी, कैसे भी करके इसी तरह से रानो के एक दो बार बादाम बदल दें, फिर रानो का काम एकदम ठप हो जाएगा।
फिर वह दोनों मौका देखकर रानो के बादामों को बदल देते हैं। जो भी ग्राहक एक बार रानो से बादाम खरीदता, वह दोबारा रानो की दुकान पर नहीं आता। मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, मैं बाजार से एकदम बढ़िया बादाम लाती हूँ, फिर वह कड़वे कैसे हो जाते हैं? यह सब मुझे पता लगाना होगा। ऐसा सोचकर रानो गोरी कौवी के पास चली जाती है। गोरी बहन, मुझे कुछ जरूरी काम याद आ गया, थोड़ी देर के लिए मुझे घर पर जाना होगा, तो आप मेरी दुकान का ध्यान रखना।
हाँ रानो, जाओ और बेफिक्र होकर लौटना, हम तेरी दुकान का पूरा ख्याल रखेंगे।
ऐसा कहकर रानो दूर जाकर पेड़ पर छिप जाती है और अपनी दुकान पर नजर रखे हुए थी।
कालू जी, जल्दी से बादाम बदल दीजिए, ऐसे में रानो भी यहाँ नहीं है।
जैसे ही गोरी और कालू बादाम बदल रहे थे, रानो वहां पर अपने कुछ ग्राहकों को लेकर आ जाती है। देखा आप सभी ने, ये गोरी और कालू ही मेरे बादामों को कड़वे बादामों से बदल रहे थे।
अरे नहीं नहीं, हम तो बस ऐसे ही बादामों को देख रहे थे।
कालू झूठ मत बोलो, हमने अपनी आंखों से सब देख लिया कि तुम दोनों ही रानो के बादामों को बदल रहे थे और आज के बाद हम कभी भी तुम्हारी दुकान से बादाम नहीं खरीदेंगे। इस तरह से कालू और गोरी की चोरी पकड़ी जाती है और अब उनसे कोई भी पक्षी बादाम नहीं खरीदता। सब रानो की ही दुकान से बादाम खरीदते हैं।